So hey guys welcome back to my YouTube channel Princess Chandni Forever Skincare. So friends आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है।
इस वीडियो में मैं आपके साथ जो Remedy शेयर करने वाली हूँ, ये आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाएगी, आपके बालों को लंबा करेगी, मतलब कि आपके बालों की लेंथ को भी बढ़ाएगी। अगर आपको हेयर फॉल है तो उसको भी रोकेगी, आपके बालों को सिल्की बनाएगी, स्मूथ बनाएगी और एक बहुत ही बढ़िया वाली चमक आपके बालों में लेकर आएगी। और इस Remedy को हम लौंग का इस्तेमाल करके बनाने वाले हैं। लौंग जो हर किसी के किचन में अवेलेबल ही होती है, बस इसी लौंग का इस्तेमाल आपको करना है। इसी लौंग से आपके बालों को ढेर सारे फ़ायदे मिलते हैं। Remedy सिंपल सी है, इजी सी है, एक ही Remedy है, लेकिन इससे फ़ायदे आपको बहुत सारे मिलने वाले हैं। लौंग के साथ दूसरी दो चीज़ें ही हम ऐड करने वाले हैं, ज़्यादा कुछ चीज़ें आपको नहीं चाहिए होगी, बस तीन ही चीज़ें चाहिए और ये हमारी पावरफुल सी, इफ़ेक्टिव सी हेयर Remedy बनके रेडी हो जाएगी, जो आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाएगी, आपके बालों को लंबा करेगी और आपके बालों को काला भी करेगी। लौंग जो होती है ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, जिसकी वजह से अगर आपको हेयर फॉल हो रहा है तो आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करने में लौंग बहुत ही ज़्यादा आपकी मदद करती है। आपके हेयर की लंबाई को बढ़ाती है, हेयर लेंथ को बढ़ाती है, आपके बालों को काला करती है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा वाइट हो रहे हैं तो आपके बालों को डार्क करेगी, काला करेगी। साथ ही ये आपकी स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाएगी, जिसकी वजह से भी आपका hair growth ज़्यादा जल्दी से होगा और हेयर फॉल कंट्रोल होता है। ये आपके बालों को स्मूथ बनाने में भी आपकी मदद करने वाली है। इस Remedy को बनाने के लिए आपको बस सात ही लौंग का इस्तेमाल करना है। सात लौंग ले लीजिए। कुछ लौंग में से ऊपर का जो राउंड पार्ट आता है, जो फूल आता है, वो निकल भी गया होगा तो कोई बात नहीं। मैंने भी एक दो लौंग में से वो फूल वाला भाग, राउंड वाला भाग निकाल दिया है, क्योंकि उसमें हीट होती है, वो गर्म होता है, जो हमें नहीं चाहिए। इसलिए पांच लौंग मैंने पूरी ली है और दो लौंग में से थोड़ा पार्ट निकाल दिया है। तो इस तरीके से सात लौंग हमने ले ली है।
अब जो दूसरी
दूसरी चीज़ आपको इस्तेमाल करनी है वो है कड़ी पत्ता, यानी कि जो कड़ी लीव्स होते हैं वो, ये भी आपके बालों की लंबाई बढ़ाते हैं, आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करते हैं और आपको अपने बालों में जो चमक चाहिए, जो शाइनिंग चाहिए वो लाते हैं, आपके बालों को सिल्की स्मूथ बनाते हैं, आपके बालों को काला भी करते हैं और आपके hair growth को भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ाते हैं, आपके बालों को मजबूत भी करते हैं। तो आपको दो डंठल जितना कड़ी पत्ता ले लेना है। दो डंठल में से जितने भी कड़ी पत्ते निकलते हैं वो आप ले लीजिए।
उसे अच्छे से धोकर उसके बाद ही इसको यूज़ करना है। आज मैं आपको जो Remedy बता रही हूँ, इसके बस एक से दो बार के इस्तेमाल से ही आपको अपने बालों में बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखना स्टार्ट हो जाएगा। प्लस ये Remedy बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। हमने इस Remedy में जो ये कड़ी पत्ते के यूज़ किए हैं, ये कड़ी पत्ते अगर आप रेगुलरली रोज़ाना दो से तीन पत्ते खाना भी स्टार्ट कर देते हो तो भी आपके बाल बहुत ही ज़्यादा मजबूत होते हैं, आपके बालों की ग्रोथ बढ़ती है, लंबाई भी बढ़ती है। तो आपको कड़ी पत्तों को खाना भी चाहिए और साथ ही साथ इस तरीके से कोई भी Remedy बनाकर अपने बालों में अप्लाई भी करना चाहिए, इससे आपको ढेर सारे फ़ायदे मिलते हैं। तीसरी जो चीज़ हम इस्तेमाल करने वाले हैं वो है मेथी दाना, यानी कि फेनुग्रीक सीड्स। ये भी आपके hair growth को बढ़ाएगी, आपके बालों में बहुत ज़्यादा मजबूती लेकर आएगी। प्लस ये आपके बालों को बहुत ही अच्छे से नरिशमेंट देती है, बहुत ही अच्छे से कंडीशनर करती है, आपके बालों को स्मूथ बनाती है, सिल्की बनाती है। आपके बाल बहुत ही ज़्यादा डैमेज हो गए हैं, फ्रीजी से हो गए हैं, तो आपके बालों की फ्रीजीनेस को दूर करेगी, आपके बालों में वॉल्यूम लेकर आएगी। प्लस ये भी आपके बालों को काला करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है, प्री मेच्योर ग्रे हेयर जो होते हैं उसको रोकने में मदद करती है और आपके हेयर की ग्रोथ को तो बढ़ाती ही है। तो ये है वो तीन चीज़ें जिससे हमारी पावरफुल और इफ़ेक्टिव बालों की जो Remedy हम बनाने वाले हैं वो रेडी होने वाली है। तो इस तरीके से आपको सात लौंग लेनी है। मेथी दाना आपको इतना सारा इस्तेमाल नहीं करना है, बस आधी चम्मच जितना ही इस्तेमाल करना है। कड़ी पत्तों की दो डंठल, दो डंठल में से जितने भी कड़ी पत्ते निकलते हैं वो आपको इस्तेमाल कर लेने हैं। तो ये तीन चीज़ें हैं और इतनी इनकी क्वांटिटी है। मेथी दाने आधी चम्मच यूज़ करने हैं। अब इन तीनों चीज़ों को आपको एक कप पानी में डाल देना है और फिर इसे गर्म होने के लिए गैस पे रख देना है। आपको अच्छे से इसे पाँच से सात मिनट तक बॉईल होने देना है। धीरी आंच पे बॉईल होने दीजिए। मीडियम फ्लेम आपको रखनी है ताकि अच्छे से पानी के अंदर इन तीनों चीज़ों की गुडनेस, इन तीनों चीज़ों के फ़ायदे आ जाए। इन तीनों चीज़ों को पानी में पाँच सात मिनट तक गर्म होने देने के बाद, बॉईल होने देने के बाद आपको पानी को छलनी से छान कर इस तरीके से एक बाउल में ले लेना है। अब इसे आपको थोड़ा सा ठंडा होने देना है, इसे रूम टेम्परेचर पर आने देना है। आपको कभी भी बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ आपके बालों में नहीं लगानी चाहिए, इसीलिए इसे प्रॉपरली अच्छे से रूम टेम्परेचर पर आने दीजिए। उसके बाद हम इसके अंदर एक और चीज़ मिलाने वाले हैं जिससे इसकी गुडनेस और पावर इफ़ेक्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो आपको भी इसी तरीके का कलर का पानी रेडी करना है। इस तरीके से ये लाइटिश ब्राउन कलर का पानी हो जाएगा, मतलब कि कड़ी पत्तों की, लौंग की और मेथी दानों की जितनी भी गुडनेस है ये पानी के अंदर आ गई है। इसीलिए पानी का ये जो कलर है वो इस तरीके से गोल्डनिश ब्राउन हुआ है, मतलब कि सारी गुडनेस तीनों चीज़ों की पानी के अंदर आ गई है। और ये एक बहुत ही बढ़िया टॉनिक रेडी हुआ है आपके बालों के लिए, आपके बालों की सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगा।
जो आप
डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो उसको भी सॉल्व करेगा। अगर आपको बहुत ज़्यादा इचिंग होती है, आपके बालों में खुजली होती है या फिर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा स्टिकी से हो जाते हैं तो उसको भी ठीक करेगा। तो अब पानी रूम टेम्परेचर पर आ गया है। इसके अंदर हम जो नेक्स्ट चीज़ मिलाने वाले हैं वो है कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। तो ये वाली Remedy आप बालों में बिना तेल लगाए भी इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर भी हम इस कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल तेल का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो जब ये Remedy आप अपने बालों में लगाओगे तो एक तरीके से आपके बालों की ऑयलिंग भी हो जाएगी, ऑयलिंग के भी फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं।
तो इस Remedy
को आप बालों में बिना ऑयलिंग किए भी डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हो। अब नारियल तेल की आपको आधी चम्मच या फिर एक चम्मच मिला लेनी है, जितनी आप चाहो। अब आपको अच्छे से पानी के अंदर नारियल तेल को मिला लेना है ताकि ये अच्छे से पानी के अंदर घुल जाए, हमारी Remedy बिल्कुल प्रॉपरली इस्तेमाल करने के लिए रेडी हो जाए।
और हमारी
तो देखिए अच्छे से नारियल तेल पानी के अंदर मिक्स हो गया है। अब ये हमारी Remedy रेडी है। इसे आपको किस तरीके से इस्तेमाल करना है वो मैं आपको बता देती हूँ।
इस
इस Remedy को आपको पहले तो अपने स्कैल्प के अंदर लगा लेना है। मसाज करते हुए अपने स्कैल्प में लगा लीजिए, मतलब कि बालों की जड़ों में अच्छे से लगा लीजिए। इसके बाद आपको अपनी हेयर लेंथ में, अपने बालों की लंबाई में भी इसको लगाना है। अच्छे से अपने बालों की लंबाई में भी ये Remedy अप्लाई कर लीजिए, बालों की जड़ों में भी अप्लाई कर लीजिए। दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसाज कर लीजिए सर्कुलर मोशन में। उसके बाद इस Remedy को अपने बालों में कम से कम थर्टी मिनट के लिए आपको रहने देना है। थर्टी मिनट हो जाए उसके बाद नॉर्मल शैम्पू से आपको अपना हेयर वॉश कर लेना है, अच्छे से शैम्पू कर लेना है। इस Remedy के फर्स्ट टाइम यूज से ही आपको इंस्टेंटली अपने बालों में एक मजबूती महसूस होगी, आपके बालों में शाइनिंग दिखेगी और आपके बाल इसके इस्तेमाल से लंबे होना, घने होना भी स्टार्ट हो जाएंगे। आप वीक में दो बार इस Remedy को अपने बालों पे अप्लाई कर सकते हो फॉर बेस्ट रिजल्ट्स। तो ज़रूर से ये वाली Remedy ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा इजी है, तो इसको ज़रूर से ट्राई कीजिए, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे इस बात की गारंटी है।
और अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना ताकि ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए, तभी आप वो वीडियोस देख पाओ। मिलते हैं नेक्स्ट अच्छे से वीडियो में। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। Thank you so much watching, bye, see you soon.